Hello everyone, welcome back to home tutor. आज की वीडियो में हम देखेंगे संस्कृत में धातु रूप। धातु रूप क्या होते हैं, इनका प्रयोग कब, कहाँ और कैसे किया जाता है, उदाहरण के साथ ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है जिससे कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि धातु रूप क्या होते हैं। धातु यानी कि क्रियाएं, जैसे कि हिंदी में हम क्रिया पढ़ते हैं, आना जाना, पढ़ना लिखना, खाना पीना, तो वैसे ही संस्कृत में क्रियाएं होती हैं जिन्हें कि हम धातु बोलते हैं और इनका रूप चलता है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। तो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ में इनका प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है वो हम यहाँ पर देखेंगे। पठ् धातु का रूप, पठ का अर्थ होता है पढ़ना और ये जो रूप है ये है latlakar का। latlakar यानी कि वर्तमान काल। अगर वाक्य हमारा वर्तमान काल में है तो वहां पर जो क्रिया है उसका latlakar का रूप लगेगा। तो यहाँ पर धातु रूप लिखने के लिए सबसे पहले हम लिखते हैं पुरुष। पुरुष जिसमें कि तीन प्रकार के पुरुष होते हैं। पहला होता है प्रथम पुरुष, दूसरा है मध्यम पुरुष और तीसरा है उत्तम पुरुष। और इसका जो रूप है वो तीनों वचनों में चलेगा, क्योंकि संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। प्रथम पुरुष में हमारा आ जाता है सह, तौ, ते। सह यानी कि वह, तौ यानी कि वे दोनों, ते यानी कि वे सब। जहां पर ये शब्द होंगे उनके साथ में हम इस धातु रूप का प्रयोग करेंगे जो हम अभी लिखने जा रहे हैं। तो पठ् धातु का प्रथम पुरुष के एक वचन में रूप होगा पठति। एक वचन में हो जाएगा पठति, जैसे कि वह पढ़ता है, तो हम संस्कृत में इसका अनुवाद करेंगे सह पठति। सह की जगह पर अगर किसी का नाम हो, चाहे वह लड़की हो चाहे लड़का हो, जैसे कि राम पढ़ता है, तो वहां पर भी हम एक वचन में बोलेंगे रामः पठति। लड़की है, मान लीजिए सीता पढ़ती है, तो वहां पर हम बोलेंगे एक वचन में सीता पठति। इसी तरीके से पठ धातु का प्रथम पुरुष के द्विवचन में रूप होगा पठतः। वे दोनों पढ़ते हैं, दो लोगों की बात हो रही है, तो वहां पर अनुवाद करते समय हम द्विवचन का प्रयोग करेंगे और वाक्य होगा तौ पठतः। या फिर राम और श्याम पढ़ते हैं तो वहां पर हम बोलेंगे रामः श्यामः च पठतः।
पठ धातु का प्रथम पुरुष के बहुवचन में रूप होगा पठंती। वे सब पढ़ते हैं तो वहां पर हम बहुवचन का प्रयोग करेंगे, वे सब यानी कि ते। संस्कृत में अगर इसका अनुवाद करेंगे तो हो जाएगा ते पठंती। या राम, श्याम और मोहन पढ़ते हैं तो वहां पर हो जाएगा रामः श्यामः मोहनः च पठंती। अब देखते हैं पठ धातु का मध्यम पुरुष में रूप किस प्रकार से चलेगा। मध्यम पुरुष में आ जाता है त्वम, युवाम, यूयम। त्वम यानी कि तुम, युवाम यानी कि तुम दोनों, यूयम यानी कि तुम सब। तो मध्यम पुरुष के एक वचन में पठ धातु का रूप होगा पठसी। अगर वाक्य हो कि तुम पढ़ते हो तो संस्कृत में बोलेंगे त्वम पठसी। पठ धातु का मध्यम पुरुष के द्विवचन में रूप होगा पठथः। यदि वाक्य है कि तुम दोनों पढ़ते हो तो संस्कृत में उसका अनुवाद करते समय हम लिखेंगे युवाम पठथः। पठ धातु का मध्यम पुरुष में बहुवचन में रूप हो जाएगा पठथ। तुम सब पढ़ते हो तो इसे हम संस्कृत में बोलेंगे यूयम पठथ। फिर उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष में आ जाता है अहम यानी कि मैं, आवाम यानी कि हम दोनों, वयम यानी कि हम सब। तो पठ धातु का उत्तम पुरुष के एक वचन में रूप होगा पठामि। मैं पढ़ता हूँ, संस्कृत में बोलेंगे अहम पठामि। पठ धातु का उत्तम पुरुष के द्विवचन में रूप होगा पठावह। हम दोनों पढ़ते हैं, आवाम पठावह। पठ धातु के उत्तम पुरुष के बहुवचन में रूप हो जाएगा पठामः। हम सब पढ़ते हैं, वयम पठामः। तो इस तरीके से पठ धातु का लट लकार में रूप होगा। प्रथम पुरुष के एक वचन में पठति, द्विवचन में पठतः, बहुवचन में पठन्ति। पठति पठतः पठन्ति। मध्यम पुरुष के एक वचन में होगा पठसि, द्विवचन में होगा पठथः और बहुवचन में होगा पठत। पठसि पठथः पठत। उत्तम पुरुष के एक वचन में होगा पठामि, द्विवचन में हो जाएगा पठावः और बहुवचन में होगा पठामः। पठामि पठावः पठामः। चलिए अब इनका हम अनुवाद करके देख लेते हैं। जैसे कि हिंदी में यहाँ पर पहला वाक्य लिखा है वह पढ़ता है, तो इसे संस्कृत में अनुवाद करेंगे, ये हो जाएगा सह पठति। वे दोनों पढ़ते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा तौ पठतः। वे सब पढ़ते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ते पठन्ति। तुम पढ़ते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा त्वम पठसि।
तुम दोनों पढ़ते हो तो ये हो जाएगा युवाम पठथः। तुम सब पढ़ते हो यूयम पठथ। मैं पढ़ता हूँ तो यहाँ पर हो जाएगा अहम पठामि। हम दोनों पढ़ते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा आवाम पठावह। हम सब पढ़ते हैं तो ये हो जाएगा वयम पठामः। तो इस तरीके से यहाँ पर इनका प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से हमने पठ् धातु का रूप लट लकार में किस प्रकार से लिखते हैं और इसका प्रयोग किस प्रकार से करते हैं ये देखा। होपफुल कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल Home Tutor को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.